Welcome to my channel friends, through the book through the life. इस चैनल में हम बुक्स के एक एक चैप्टर को डिस्कस करते हैं ताकि उसकी नॉलेज को हम अपनी ज़िंदगी में अप्लाई कर सकें और सफलता के ओर आगे बढ़ सकें। हमारा पहला बुक है the power of subconscious mind, अवचेतन मन की शक्ति, written by great author doctor Joseph Murphy. So दोस्तों, लास्ट चैप्टर में हमने जाना कि दौलत कोई बाहरी वस्तु नहीं है, वो वो भी हमारे अंदर ही है। हम अपने सबकॉन्शियस के ज़रिए धन पा सकते हैं और कैसे पा सकते हैं, इसका जो जितना सारा टेक्निक है वो हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस किए हुए हैं। अगर आप उसको जानना चाहते हैं तो आई बटन पे क्लिक करके लास्ट वीडियो में जा सकते हैं। दोस्तों, इस चैप्टर में हम पैसे को लेके हमारा जो भावनाएँ हैं उससे हम कैसे बदलेंगे और पैसे के साथ कैसे दोस्ती करेंगे ये सीखेंगे। देखिए दोस्तों, पहले चीज़ों का जो आदान प्रदान होता था वो सोने चांदी से होता था। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, जो धन का जो आंकड़ा है वो भेड़ बकरी इन सबसे आंका गया। देन तो इन सबसे हमको ये पता चलता है कि धन जो है वो सिर्फ एक प्रतीक है। ये अगर मुक्त रूप से फ्लो हो रहा है तो आप दौलतमंद हैं, और अगर इसको कोई टीन के डिब्बे में आप बंद करके रखते हैं और इनसिक्योर फील करते हैं कि कहीं ये ख़त्म नहीं हो जाए, कहीं ये ख़त्म तो नहीं हो जाएगा, तो आप फाइनेंशियली बीमार हो सकते हैं। और यही है दोस्तों किसी के दौलतमंद होने का राज और किसी के गरीब होने का राज। दौलत का असली स्रोत हमारा सोच है। हम कितने दौलतमंद रहेंगे ये हमारी सोच के ऊपर डिपेंड करता है। आर्थिक संकट, स्टॉक मार्केट में उतार चढ़ाव, या फिर कहीं पर मंदी होती है, या फिर हड़ताल हो गई, या फिर बढ़ती महंगाई, ये सब नहीं डिसाइड करता कि हमारे पास धन रहेंगे या नहीं। अगर हम लगातार अपने सबकॉन्शियस को दौलत का विचार देते रहते हैं तो हर सिचुएशन में हमारा दौलत हमारे पास ही रहता है और हमारा जो अंदर की शक्ति है वो हमें हमेशा दौलतमंद बना के रखता है। देखिए दोस्तों, आज तक अगर किसी के पास धन नहीं है तो इसका मतलब ये है कि हमारा नज़रिया धन के प्रति नेगेटिव। हम खुलकर धन का निंदा करते हैं या धन ही सारी मुसीबत की जड़ है, ऐसा हमारे दिमाग में बैठ गया है। हमारे इन सारी सोचों के वजह से, इन सारी भावनाओं की वजह से हम हमको हमारी मनचाहे धन नहीं मिल सकते। तो अभी अगर हम इन भावनाओं को बदल दें तो हमारी परिस्थिति सुधर सकती है। और एक बहुत इम्पोर्टेंट बात राइटर यहाँ बोल रहे हैं कि धन को संतुलित रखना चाहिए जीवन के साथ। अगर हम सिर्फ धन चाहें और अपना पूरा जीवन उसी में लगाते हैं तो हम बहुत कुछ खो भी सकते हैं। हम इस दुनिया में अपना बेस्ट लाइफ जीने के लिए आए हैं दोस्तों, और सब कुछ इस दुनिया में भरपूर परिमाण में है।
हमें उस क्रिएटर के ऊपर विश्वास रखना है और हर वो चीज़ जो हमें चाहिए, चाहे वो धन हो, शांति हो, प्रेम हो, खुशी हो, अच्छा स्वास्थ्य हो, जो भी चीज़ पर हम फोकस करेंगे हमको वो सारी चीज़ें मिलेंगी। तो हमारा काम अभी क्या है दोस्तों कि हम ज़िंदगी की हर, हर पहलू में अपना फोकस बनाए रखें और हमारे लाइफ को एक बैलेंस्ड लाइफ के तरह चलाएं। जैसे शरीर में बीमारी होने का मतलब क्या होता है कि हमारे फीलिंग में कोई गड़बड़ है, जैसे कि हमने पिछले के चैप्टर्स में डिस्कस किए हैं, है ना। तो जब हमारे एहसास खराब होते जाते हैं तो उसका प्रभाव से हमारा शरीर में बीमारी क्रिएट होता है। ठीक वैसे ही धन की अगर ह-, कोई कमी है तो इसका मतलब क्या है, धन को लेके जो हमारा फीलिंग्स है वो थोड़ा सा गड़बड़ है, तो उसको हमको ठीक करना है। धन के बारे में जो भी गलत विश्वास या अंधविश्वास है उसको हमें दिमाग से निकालना है। यहाँ राइटर एक बढ़िया टेक्निक दिए हैं जिसको हम बार-बार दिन में दोहरा सकते हैं। मुझे धन पसंद है, मैं इससे प्रेम करता हूँ, मेरे जीवन में लगातार धन का प्रवाह होता है। ऐसे कुछ बहुत सारे सेंटेंस दिए गए हैं इस चैप्टर में दोस्तों, तो आप लोग प्लीज़ बुक के थ्रू जाइए और अगर आपको बुक चाहिए तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। यहाँ राइटर एक बढ़िया स्टोरी डिस्क्राइब किए हैं दोस्तों, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन यंग बॉय का है, है जिसको डॉक्टर बनना था, पर फाइनेंशियली, उम, कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से वो डॉक्टर नहीं बन पाए, लेकिन वो एक डॉक्टर के पास हेल्प करने के लिए वहाँ पर कुछ तनख्वाह में रह गए। लेकिन वो रोज़ अपने दिमाग में वो मेडिकल सर्टिफिकेट में अपने नाम को देखते रहे, ठीक है। और करीबन फोर मंथ के बाद वो जिस डॉक्टर के पास काम कर रहे थे, उन्होंने उनको, उन्होंने उस यंग बॉय को हेल्प किया कि वो, अ, पढ़ाई करें और अपने सफल, अपने मनचाही चीज़ में बढ़े। तो एट लास्ट वो डॉक्टर बन ही गए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या हुआ, उन्होंने अपने वो जो यंग बॉय थे, वो जो डॉक्टर बाद में बने, उन्होंने अपने दिमाग में बुने हुए जो बीज, जो डॉक्टर बनने का जो बीज उन्होंने बुना था, उनको मरने नहीं दिया। उनको हमेशा विजुअलाइज करके, वो मेडिकल सर्टिफिकेट को विजुअलाइज करके उन्होंने अपने वो बीज को पाला, बड़ा किया और प्रेम के साथ जब उसको रोज़ अपने सबकॉन्शियस में उतारने लगे तो उनका सबकॉन्शियस उनके लिए वैसे ही सिचुएशन क्रिएट किए जहाँ पर वो सही में डॉक्टर बन सके। इस यंग लड़के ने अपने दिमाग में रेजिस्टेंस नहीं क्रिएट किया या इम्पेशेंस या फिर गुस्सा नहीं होके आराम से अपना सबकॉन्शियस के ऊपर वो काम किए। कुछ लोग होते हैं जो अपनी नौकरी में ज़्यादा सैलरी नहीं, नहीं कमा पा, नहीं कमा पाते हैं। उनको लगता है हमारे काम की हिसाब से, हमारी योग्यता के हिसाब से हमारी सैलरी जो है वो कम है। पर क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर वो हमेशा गुस्सा होते रहते हैं, बॉस को कंप्लेन करते रहते हैं। तो सैलरी नहीं बढ़ने का जो कारण है, एक्चुअली वो उनका बॉस नहीं होता है, बल्कि हमारी खुद की सोच सोच की प्रॉब्लम है कि हम ये सोच रहे हैं कि नहीं बढ़ रहा है, नहीं बढ़ रहा है, सैलरी नहीं बढ़ रहा है। तो जब हमारे दिमाग में ये सोच हमेशा जाता है तो वो एक नेगेटिव इफ़ेक्ट हमारे दिमाग में डालना चालू करता है। सो ऐसे सोच को हमको निकालना है। बहुत लोग बोलते हैं अमीर लोग अच्छे नहीं होते। इस सोच रखने वाले लोग हमेशा गरीब रहते हैं, क्योंकि हम जब कोई पर्सन या उसके संपत्ति को निंदा करते हैं तो इसका असली मतलब क्या होता है दोस्तों, हम अपने तरफ आने वाली दौलत के स्रोत को बंद कर देते हैं। मतलब जब हम किसी के संपत्ति या किसी दौलतमंद व्यक्ति के प्रति जब हम खराब भावना रखते हैं तो सबसे पहले वो जो फीलिंग है, वो नेगेटिव फीलिंग है, वो हमारे अंदर क्रिएट होता है, ठीक है। तो जब वो नेगेटिव फीलिंग हमारे अंदर क्रिएट होता है तो क्या होता है, बार-बार जब वो फीलिंग हमारे अंदर क्रिएट होता है तो वो हमारे सबकॉन्शियस को नेगेटिवली प्रोग्रामिंग करता रहता है, जिससे हम हमेशा धन से दूर रहते हैं। सो दोस्तों, जिसके पास दौलत है, मतलब जो कोई दौलतमंद व्यक्ति है या फिर दौलत, इन दोनों को हमको प्यार करना है। और अगर हम उसको प्यार की नज़र से देखते हैं, कोई भी अगर दौलतमंद आदमी को देखते हैं और हमारे मन में ये भावना लाते हैं कि उसकी दौलत और बढ़े, तो एग्जैक्टली जब हम ऐसे भावनाएँ रखते हैं दौलत के प्रति, दौलतमंद व्यक्ति के प्रति ईर्ष्या ना करके जब हम पॉजिटिव सोच उनके लिए रखते हैं तो एक्चुअली में हमारे अंदर, हमारे जो सबकॉन्शियस है, हमारे अंदर एक एबंडेंस का फीलिंग क्रिएट होता है, जो कि हमको अपने मनचाहा दौलत पाने में हेल्प करता है। यहाँ पर राइटर एक बढ़िया बात बोले हैं कि अगर हम इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं और कंफ्यूज हैं या हमको डर लग रहा है, तो धीरे से हम, अगर हम अपने सबकॉन्शियस से दावा करें कि मेरा सबकॉन्शियस का अनलिमिटेड पावर मेरे सारे फाइनेंशियल कंडीशन का केयर करता है, मैं जो भी करूँगा सक्सेस हो जाऊँगा, मुझे जो भी चाहिए मेरा सबकॉन्शियस मुझे ला के देगा। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारा सबकॉन्शियस हमें ज़रूर मार्गदर्शन कराता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, बिना कुछ दिए कुछ नहीं मिलता। अगर हम कुछ भी पाना चाहते हैं तो हमें देना क्या पड़ेगा? देखिए, हमको देना वही है, एक ही चीज़, वो है हमारा फोकस। हमारा फोकस जिधर जाएगा हमारी एनर्जी उधर जाएगी और हमारी ज़िंदगी में वही चीज़ें फिज़िकल वर्ल्ड में फिजिक्स के तरह बन के आएगी। हम अगर धन के प्रति कोई नेगेटिव सोच ना रख के लगातार अपने सबकॉन्शियस को दौलत का संदेश देते रहें तो हम ज़रूर दौलतमंद बन सकते हैं दोस्तों। ये था हमारा आज का चैप्टर, अमीर बनने का हक सबको है। प्लीज़ बुक के थ्रू आप सब जाइए और आज हम जो भी सीखे या फिर पहले भी हम जो भी सीखे हैं दोस्तों, इन सारी चीज़ों को आप लोग अपने फ्रेंड्स, अपनी फैमिली, हर किसी के साथ शेयर कीजिए ताकि हम सब मिलके दुनिया के हर किसी के कोई भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो हम सबकी हेल्प कर सकते हैं ऐसे किताबों के ज़रिए, किताब को पढ़ के, और सिर्फ पढ़ के नहीं दोस्तों, knowledge is power but applying knowledge is super power. So हमको इन किताब में हम जो भी सीख रहे हैं हमको उसको अपनी ज़िंदगी में उतारना है और हमें सबको अपनी ज़िंदगी की हर जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करके एक बढ़िया ज़िंदगी गुजारना है, सुख और समृद्धि में जीवन हम सबको बिताना है। क्यों? क्योंकि हम सब डिज़र्व करते हैं, हम सब उस परमात्मा के अंश हैं और हम सब एक एक डिवाइन पावर हैं। So we deserve all the fullest form of life and everything जो भी दुनिया में है हर चीज़ हम डिज़र्व करते हैं, चाहे वो हेल्थ हो, वेल्थ हो, हैप्पीनेस हो, जॉय हो, कुछ भी हो, कुछ भी अगर हम चाहते हैं तो बिल्कुल हम उसे डिज़र्व करते हैं और हम उसको पा सकते हैं। सो, ये था हमारा आज का चैप्टर दोस्तों। तो आगे भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक हैं इस बुक में, तो उसके लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। So stay connected, stay happy and thank you.